तो साथियों, UP Scholarship 2022-23 से जुड़ी बड़ी अपडेट जो है वो आ चुकी है। पोर्टल जो है उसको आपको बता रखा है कि 29 तारीख तक के लिए ओपन कर दिया गया है। तो क्या है पूरी अपडेट, सारा कुछ आपके बताने वाला हूं आपको। इसके साथ साथ last date का बढ़ना तय, status जारी होगा, करेक्शन को लेकर भी अपडेट है। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इन सारी चीज़ों को इस वीडियो के अंदर कवर करने वाला हूँ। ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। तो without any further delay let's get started. हम कवर करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको बता दूं कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पंद्रहवां पॉइंट क्या लिखा हुआ है, जनपद स्तरीय विभागीय अधिकारी के डिजिटल सिग्नेचर से लाख डाटा के आधार पर कोषागार के ई पेमेंट के तहत पीएफएमएस प्रणाली के माध्यम से छात्र छात्राओं के आधार लिंक बैंक खातों के सीधा धनराशि जो है उसको अंतरित की 15 दिसंबर 2022 से ये जो प्रक्रिया यानी कि छात्रों के खातों में पैसे भेजे जाने की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी और छात्रों को छात्रवृत्ति का जो पैसा है वो रिसीव होना शुरू हो जाएगा उनके बैंक अकाउंट में। और कौन से बैंक अकाउंट में, जिससे आधार लिंक है, यानी कि आधार बेस्ड बैंक अकाउंट, समझ गए, एपीबीएस प्रणाली के थ्रू, भले पीएफएमएस दिखे लेकिन पैसा अकाउंट में जाएगा और उस अकाउंट में जो कि आधार से लिंक होगा। चलिए अब आपके और भी कुछ सवाल हैं उनका जवाब दे देते हैं। देखिए सबसे पहले बता दूं, उनतीस तारीख को, उनतीस तारीख तक जो पोर्टल खुला है वो किस लिए खुला है, फिर से कॉलेज वाले जो डाटा नहीं फॉरवर्ड कर पाए या फिर जो डाटा गलत फॉरवर्ड किए हैं या फिर आगे पीछे जो भी हुआ है उन सारी चीज़ों को मेंटेन कर सकें, इसके लिए 29 नवंबर 2022 तक पोर्टल को एक बार फिर से एक्टिवेट किया गया है। मगर छात्र फॉर्म नहीं भर सकते, ध्यान दीजिएगा। छात्रों के लिए पोर्टल जो है वो दिसंबर के पहले वीक में एक्टिवेट किया जाएगा और वहीं उसी दौरान 5 से 10 दिसंबर के बीच में आपका status और करेक्शन जो है वो भी आपको देखने को मिलेगा, यानी कि आपका status आउट होना शुरू हो जाएगा। तो कहाँ से आपको status चेकआउट करना है, चलिए उसके बारे में बात करते हैं, फिर आपको सारी जानकारी जो है वो हम बताते हैं। हो या फिर UP Scholarship से जुड़ी कोई अपडेट पानी हो, आपको सिंपली क्या काम करना है, क्रोम पर बोर्ड्स एग्जाम टाइप करके सर्च करोगे, पहला इंटरफेस डायरेक्टली होम पेज पे आ जाओगे और UP scholarship payment status, यहाँ से सिर्फ आप पेमेंट ही नहीं बल्कि आप अपना status भी जान पाओगे। तो यहाँ से आपका अपना status चेकआउट कर सकते हो, पीएफएमएस के थ्रू अपना जो है उसको देख सकते हो। आप लोग कमेंट करके बताइए कि आपका जो बैंक है आधार से लिंक है नहीं लिंक है, उसके रिगार्डिंग मैं नेक्स्ट वीडियो ला दूंगा। कहाँ से आपको चेकआउट करना है पीएफएमएस प्रणाली के थ्रू, कहाँ से आपको अपना आधार बैंक सीडिंग है या फिर नहीं उनको जानना है, सारी चीज़ें जो है हम, हम आपको बरसात सारी चीज़ें बताएंगे। वीडियो को आप जल्दी से लाइक कर दें, क्योंकि कई सारे छात्र चैनल को ना सब्सक्राइब किए हैं अभी तक, ना लाइक किए हैं, वो जल्दी करें, वरना बाद में फिर छात्रवृत्ति नहीं आती तो कहते हैं कि सर आपने कुछ हेल्प नहीं किया। भाई मैं रेगुलर बेसिस पे वीडियोस बना रहा हूँ, सभी के लिए बना रहा हूँ, ऐसा कोई नहीं है कि एक के लिए बना रहा हूँ। अब आप उन तक पहुँचें, अब पहुँच रहे हैं तो फिर सब्सक्राइब करके जल्दी जुड़ें हमारे साथ और दोस्तों में भी शेयर करें। आपका फ़र्ज़ बनता है कि अगर आपका कुछ हेल्प हो गया तो बाकी लोगों का भी थोड़ा बहुत हेल्प हो जाए। तो मैंने आपको status करेक्शन और last date के रिगार्डिंग जो भी अपडेट था उसको बता दिया।
अब आपको एडिशनल चीज़ें जो है वो बताता हूँ कि देखो, पोस्ट मैट्रिक का जो पैसा है वो अलग आएगा, प्री मैट्रिक का पैसा अलग आएगा। इसके अलावा सात नवंबर तक जो छात्र फॉर्म भरे हैं उनका पैसा आने का टाइमिंग अलग होगा, डेट। और अब जो दिसंबर में फॉर्म भरेंगे उनका पैसा आने का टाइमिंग अलग होगा। हाँ, चांसेस बेहद कम होंगे जो दिसंबर में फॉर्म भरेंगे। कई सारे छात्र कह रहे हैं कि सर आप मतलब डरा क्यों रहे हैं कि जो भी छात्रवृत्ति का पैसा है वो नहीं मिल पाएगा, ऐसा क्यों? तो देखो, रियलिटी बताऊंगा आपको, मे बी कड़वा लगे या फिर अच्छा लगे, मुझे बहकाना नहीं है या फिर झूठ नहीं बोलना है कि कुछ भी बता दूं आप खुश रहो, उससे नहीं। मुझे जो अपडेट सही है वो मेरा काम है आप तक पहुंचाना और वही मैं पहुंचाऊंगा। देखिए क्या होगा कि दिसंबर के एंड में जो छात्र फॉर्म भरेंगे, डाटा फॉरवर्डिंग होगा, उनका छात्रवृत्ति आएगा फरवरी के लास्ट वीक में और मार्च के स्टार्टिंग वीक में। मगर बजट जो है वो उसी डाउन उसी टाइम जो है वो क्रैश करता है। यानी कि अगर सपोज मानो 22 लाख पात्र छात्र होंगे उस दौरान, सपोज की बात है, तो सिर्फ 8 से 10 लाख लोगों को ही मिल पाएगा। कुछ पैसा रोक दिया जाएगा और कुछ पैसा बजट की कमी के कारण लाखों छात्रों को छात्रवृत्ति से वंचित कर दिया जाएगा। ये हर साल का इनका कह सकते हैं कि आ, काम है, तो एक्सपीरियंस है। बाकी का आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग ने फॉर्म कब तक भर दिया था और कितने छात्रों ने फॉर्म नहीं भरा है। बाकी जो भी जेन्युइन अपडेट होता है हम आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कर रहे हैं। बशर्ते आप चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं, क्योंकि अभी भी साठ परसेंट ऐसे लोग हैं जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं। तो जल्दी सब्सक्राइब करो। आप लोग देख सकते हो नीचे की इकतीस हज़ार छः सौ लोगों की फैमिली हो गई हम लोग की सब्सक्राइबर। तो जल्दी से तुरंत सब्सक्राइब करो और इसे आज सात सौ कंप्लीट करवाओ। बाकी दोस्तों में शेयर कर दो। Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।